इस समय हम NewsClick की तरफ से खड़े हैं जौला गांव में, जो बुडाना तहसील में आता है, मुज़फ़्फ़रनगर जिला है। और यहाँ पर इस गांव में बहुत बड़ी संख्या में 2013 में जो सांप्रदायिक आग लगी थी उसके जो पीड़ित हैं वो परिवार यहाँ रहते हैं। ऐसे ही परिवारों से मिलने के लिए हम यहाँ पहुँचे हैं। NewsClick में से बात करने के लिए आप सब लोगों का दिल से शुक्रिया है। आपका नाम क्या है और कब से यहाँ रह रही हैं आप?
हम नाम मेरा अकबरी है। हमें नौ साल हो लिए, आठ साल, आठ साल हो लिए, आठ साल हो गए।
पहले कहाँ रहती थी और क्या हुआ था, यहाँ क्या कर रही हैं आप?
पहले गांव लाख में रहते और अपना वहीं अपना कारोबार था। और यहाँ क्या कर रहे हैं, यहाँ मजदूरी कर रहे हैं। वो क्या काम कर रहे
कितने लोग आए और घर कब बना आपका?
हैं। घर तो हमने अभी बनाया, बना भी और बना भी नहीं, ऐसे ही पड़े वैसे ही बस।
कितने लोग हैं घर में?
घर में तो हमारे चार बच्चे हैं बहू पे, इनका बाबा मर चुका अभी, और हमें मेरा लड़का है, बहू है।
क्या हाँ, क्या काम होता था आपके घर में?
जी मजदूरी करते थे वहाँ पे भी, यहाँ पे मजदूरी कर रहे जी।
कितने लोग हैं?
पांच लड़के हैं जी, तीन लड़कियाँ हैं।
उनको भी कोई रोजगार मिला है?
बच्चों को? हाँ जी, मजदूरी कर रहे जी अपनी।
सारे लोग ये मजदूरी कर रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
तो मजदूरी में क्या काम करते हैं?
राजमिस्त्री हाँ जी।
राजमिस्त्री हैं।
हम्म।
आप भी कुछ काम करती हैं?
नहीं जी, कुछ नहीं।
क्या क्या हुआ था और क्यों छोड़ना पड़ा अपना घर आपको?
बस जी वैसे ही आ गए थे, दंगा हो गया था वहाँ पे।
क्यों आते, मार काट हुई थी।
हाँ।
जब मार काट हुई, मारने लगे वहाँ से, जब भागे से वहाँ से, वैसे ही क्यों आते? अपना गांव कौन छोड़ देख रहे, कोई नहीं छोड़ता खुद लबती। अपना गांव छोड़ते हुए तो बहुत जोर पड़े।
हाँ झगड़ा।
अब देखो हम यहाँ कितनी मुसीबत से रहे हैं, अब भी जाना कितनी देर, कितने दिनों लोग परेशानी रह गया अपना गांव छोड़कर।
कभी दोबारा गई गांव आप?
नहीं गए थे, एक बार सामान लेने गए थे।
किसी ने रोका नहीं आपको?
नहीं, वो गई थी फोस गैल में।
नहीं, किसी ने आपको कहा नहीं वापस आ जाओ गांव में बस जाओ?
नहीं, किसी ने नहीं कहा, किसी ने नहीं कहा।
तो आप तो बहुत साल से वहाँ रह रही होंगी ना उस गांव में?
बहुत साल से ब्याह शादी होकर वहीं आए थे, ब्याह शादी होकर तो वहीं आए थे। बहुत साल तो हमारे बड़े बड़े होकर गुजर गए।
तो प्यार मोहब्बत भी तो होगा आसपास में?
हाँ, प्यार मोहब्बत था जब था उस दिन किसी को प्यार मोहब्बत नहीं था। जिस दिन मार काट हुई उस दिन कोई मोहब्बत नहीं थी किसी तक। उस दिन तो ये थी बस मार दो जितने आग गाँव है, मार दो जितने भी आग गाँव है। उस दिन तो ये था।
गांव के लोग थे मारने वाले या बाहर से आए थे?
बस इस बात को हम कह नहीं सकते, गांव के थे अखबार के, गांव वालों ने हमें छुपा दिए, हमें कोई पता नहीं भाई गांव के हैं अखबार के हैं।
लेकिन छुपाने में गांव वालों ने मदद की आपकी?
बस मोहल्ले के, मोहल्ले के कुछ आप छुपे कुछ छुपाए और कोई नहीं।
फिर सामान आपका मिल गया सारा?
सामान हाँ, जिस टाइम हम आए हम लेकर आए, कुछ लेकर आए कुछ हमारा काट लिया, काट लिया था इनका भी काट लिया, हमारा जितने मकान थे सबके बउआ के सामान काट लिए थे, सब निकाल लिए थे, छोड़ कर चले आए थे नुक के नहीं मकान।
निकाल लिए। ये बताइए कि आपने तो बहुत ज़िंदगी देखी है, अलग अलग लड़ाई झगड़े हर समय होते रहे हैं, 2013 क्यों अलग था? कभी ऐसा देखा था पहले?
कभी भी नहीं देखा ऐसा, कभी भी नहीं देखा ऐसा, बड़ा देखा ना कभी देखा। अपना गांव छोड़ के आ गए यहाँ से, अपना गांव छोड़ के आ गए, अपने यहाँ बना लिए जा, यहाँ रहने लगे। चार लड़की है, उनकी शादी कर दी चारों की, अपना मौज है।
यहाँ भी सबसे ज़्यादा मुश्किल क्या है आपको? यहाँ अच्छा लगता है या अपना गांव याद आता है?
बस अब तो गाँव गुम जाजू लिया, यही अच्छा लगा अब तो। यहाँ तो अच्छा लगा, मजदूरी कर रहे अपना, मजदूरी कर रहे अपना निपराम है, मदद तो बतेरी हुई।
हम्म, क्या नाम है आपका?
यहाँ गांव वालों ने, मेरा आस मोहम्मद है नाम।
जी।
यहाँ गांव वालों ने जो है हमें निकाल कर लाए वहाँ से, और यहाँ भी मदद की बहुत। अब कोई परेशानी नहीं किसी बात की।
तो ये क्या मकान आप लोगों के अपने बने हैं? कैसे बनाए आपने मकान?
जी हमारे बने, अब कुछ मुआवजा मिला था हमें, कुछ मदद हुई हमारी, तो इस वजह से हमारे मकान बन गए।
हम्म, हम्म। कितने लोग आए लाख गांव से यहाँ पर?
यहाँ पे तो मेरे हिसाब से ऐसे होंगे जी पाँच सौ के करीब होंगे लाख वाले।
इसी जौला गांव में?
कुछ बस्ती है, दो तीन बस्ती और हैं उनमें है।
हम्म,
यहाँ तो कम है, यहाँ सत्रह अट्ठारह घर है यहाँ पे तो, बाकी उधर ज़्यादा हैं।
अच्छा। हम्म, हम्म।
कुछ नीमखेड़ी अड्डे पे हैं, परासोली।
बस इतना अपनी झोपड़ी नहीं बनी, इतने तो दुखी रहे। इंगे पड़ इंगे काज तेरे मैं कल को किसी और के मैनू रहे। बच्चे भी रोवे थे जब कहना रोटी भी नहीं मिले थी टाइम पे बेचारे, कभी कोई कर रहा, कभी कोई खाना दे रहा, कभी कोई दे रहा। फिर अपने मकान बन गए, अब तो बस अपना रह रहे कर रहे खा रहे। ये है।
क्या काम करते हैं?
ब मजदूरी करें सब, लग जा कर लें बेचारे। काम इल्ला कुछ है नहीं यहाँ, कहीं बाहर कर ला मैं।
लाख के रहने वाले जी, नसीम मेरा नाम है जी, नसीम अहमद।
क्या काम कर रहे हैं आजकल?
आजकल तो जी बस यही मजदूरी है जी, बच्चे कर रहे हैं, मैं तो ठाली हूँ जी अभी।
मजदूरी मतलब क्या?
यही लोहे लोहे का काम करें जी, वेल्डिंग का।
कहाँ के रहने वाले हैं आप?
लाख के जी।
लाख क्यों छोड़ा?
यही झगड़े की वजह से ही छोड़ा जी।
झगड़ा हुआ था, आदमी मर गए थे, वो उसको उससे छोड़ दिया।
कितने लोग मरे थे?
वहाँ दस बारह लोग मरे थे।
आपने देखा था? आप थे उस समय गांव में?
हाँ यहीं यहीं पर आए थे, यहीं मरे हुए यहीं दफनाए थे
यहीं दफनाए, यहीं लाइट ठा के फोस लाइट।
अच्छा, यहीं दफनाया।
जी।
वहाँ क्यों नहीं दफनाया?
वहाँ कैसे दफनाते वहाँ तो कोई रहा था ही।
हम्म,
ये हाँ ये मरे वो को ये भी है और जिन जिंदे को भी। हम तो गाड़ी में यहीं आ गए थे
यहीं आ गए थे।
जी।
आपके जानने वाले भी कोई मरे थे?
हाँ जानने वाले थे, हमारी बिरादरी का था ही, दो दो थे बिरादरी के, लोहारी और दिल्ली था, धोबी थे और, और एक डूम था मिरासी, ये मरे थे।
आप वहीं पैदा हुए हैं लाख में?
लाख में पैदा हुए।
कभी इस तरह का लाख पहले था?
हाँ जी नहीं, पहले कहाँ भाई यही हुआ जी, बस इसमें ही गए लिए एकदम ही। हमने कोई परेशानी नहीं थी।
हिंदू मुसलमान पहले टेंशन नहीं था?
नहीं।
अभी भी याद आता है जो हुआ था?
अरे बाब क्या आता है याद, अब तो याद भी नहीं आते, जाने को मन नहीं करता वहाँ। <laughs>
गए नहीं आप दोबारा?
मैं नहीं, मैं तो गया नहीं, मैं नहीं गया।
हाँ?
वहाँ से आ जाते हैं कभी कभार वैसे मिलने, वहाँ हम नहीं गए।
नहीं गए। मन पूरा खट्टा हो गया। 2013 में जो हिंसा हुई थी, जो मुसलमानों के ऊपर हमले हुए थे, उसके बाद तकरीबन 500-600 लोग यहाँ पर आए हुए हैं। क्यों लेकर आए, कैसे लोग यहाँ पर आए?
हम गांव के लोग गए थे उन्हें लेन रात को, अपने वाहन ले रहे थे और इन्हें सबको निकाल कर लाए सुरक्षित, अपने गांव में बसाए। पूरा गांव जो है इन्हीं गांवों में घुसा हुआ था। जो भी जहाँ जहाँ झगड़े हुए वहीं वहीं से जो है हम अपने निकाल कर लाए इन्हें।
कितने गांवों से लोग यहाँ पर आए?
आठ नौ गाँवों से आए, आठ नौ गाँवों में झगड़ा हुआ सभी गाँवों में। तो कुछ शाहपुर के इलाके में है, कुटबा कुटबी संजीव बालियान के इलाके के हमारे यहाँ है, तीन कॉलोनी यहाँ है आगे, और कुछ कांधले हैं, कुछ लोनी है, काफ़ी।
ये जब आप लोगों को बसा रहे हैं तो कैसे बसाया? इतनी ज़मीन निकलना, क्या ज़मीन इनके नाम भी की है, मकान इनके हैं या किसके हैं?
हाँ इनके ही है जो मकान ज़मीन उन्होंने मोल ली है, प्लॉट बांटे हैं ना।
ये जो है ज़मीन, ये आज खड़े इन, इनकी ज़मीन थी, इन्होंने प्लॉट काटे अपनी ज़मीन।
नहीं नहीं, तो आपने ये कोशिश नहीं की कि ये वापस अपने गांव जाएं?
नहीं, ये वापस गए हैं, एक गांव गया खेड़ा मस्तान वापस, वहाँ के लोग आए थे लेन, इनका जी नहीं करा जाने को, आए तो इनको भी मनाने बहुत, लेकिन गए नहीं है।
आप जब इनको निकालने गए, क्या उसी रात गए जिस दिन दंगा हुआ था? कब गए आप?
नहीं, उसी तरह रात को गए, जब इन्हों फ़ोन आए कि भाई हमारे गैल ऐसा हो रहा, तो जब भी गए थे सब लोग।
तो क्या इस गांव से रिश्तेदारी थी इनकी?
नहीं, रिश्तेदारी तो नहीं थी, लेकिन एक मुसलमान होने के नाते मदद करने के लिए गए हम सब लोग। ये गांव एक ऐसा था जिन्होंने इनके गाँवों में से सब आदमियों को निकाल कर लाए, और भी मुस्लिम गांव में और कोई नहीं गया था, ये गए थे।
अच्छा, इकलौता यही इकलौता यही गांव था जहां से लोग गए थे?
और गाँवों से भी गए होंगे बाद में, लेकिन पहले जोड़े नहीं करी शुरुआत। उसके बाद में जो है, जो उधर के लोग थे उधर शाहपुर की तरफ के उधर के लोग गए होंगे। यहाँ तो हमने पाँच सात जो गांव थे हमारे, इनकी हमने ही भाग दौड़ करी।
तो आ, क्या लोग दफनाए भी यहाँ गए?
यहाँ दफनाए भी गए, यहाँ ये सामने कब्रिस्तान है, इनमें दफनाए गए।
कितने लोग?
करीब दस बारह आदमी दफनाए गए। एक औरत तो ऐसी दफनाई गई जिसका छाती पे बच्चा लगा हुआ था।
आज आपको 2021 में हम बात कर रहे हैं 2013 की, आपको क्या लगता है कि 2013 में जो हुआ कौन था उसके पीछे? क्योंकि जाट और मुसलमान तो बहुत समय से साथ रह रहे हैं।
भाजपा थी जी उसके साथ, भाजपा ने करा झगड़ा, उन्हें उस झगड़े का फायदा मिल गया, उनकी गवर्नमेंट बन गई। नहीं उससे पहले जाट मुसलमान एक थे, हम किसान यूनियन में रहते, जाट और मुसलमान एक साथ रहते सब जगह। कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने पैसे लेकर झगड़े करा दिए। ये एमएलए एमपी जो बने हैं, इन्होंने पैसा बांटा भाजपा वालों ने, बदमाशों को या लड़कों को, जवानों को जो है पैसा बांटा, उन्होंने झगड़े करे।
लगता है कभी 2013 यहाँ दोहराया जा सकता है?
देखिए, बिल्कुल ना भी नहीं कर सकते और ये भी नहीं कह सकते कि दोहराया नहीं जा सकता। वो कभी भी कोई भी जाति जो है आ, सामने आ सकती है और राजनीतिक जो फ़ायदा है उसको लेकर के कुछ भी हो सकता है, कुछ भी संभव है।
किसान आंदोलन में जो जातिगत समीकरण है, मुसलमानों की, मुसलमान किसान की क्या प्रतिनिधित्व है वहाँ?
अगर हम कहें कि पूरा पॉपुलेशन वाइज देखें कि परसेंटेज के हिसाब से देखें तो उतना तो रिप्रेजेंटेशन नहीं है मुस्लिम का, लेकिन पिछले कुछ दिनों में भाग दौड़ कर रहे हैं और मुस्लिम एरियाओं से लोगों को जोड़ा जा रहा है और कैडर बनाया जा रहा है ब्लॉक और तहसील लेवल पे या डिस्ट्रिक्ट लेवल की जो यूनिट है उसमें लोग जुड़ रहे हैं। और मुस्लिम पिछले कुछ दिनों में देख रहा हूँ कि वो खुद भी अपने आप को उससे अलाइन करके देखने की कोशिश कर रहे हैं।
जिन दंगों का आप जिक्र कर रहे हैं वो सुनियोजित थे।
राजनीतिक दलों ने अपने फ़ायदे के लिए वो झगड़े कराए। झगड़ा कोई इतना बड़ा Muzaffarnagar नहीं हुआ था जितना बड़ा उसको दिखा दिया गया या बना दिया गया। सीधे सीधे भारतीय जनता पार्टी को मैं इसका दोषी मानता हूँ। उन्होंने सामाजिक ताने बाने को कमज़ोर किया, तोड़ दिया। इंसानियत के दुश्मन हैं ये लोग। अब पब्लिक को सच्चाई का पता चल गया है। बीच में कई वर्ष बीत गए, लेकिन आज जनता जान गई है कि भारतीय जनता पार्टी ने उन झगड़ों में, उन दंगों में आग में घी डालने का काम किया और बहुत लोगों को उसका नुकसान हुआ।
जौला गांव की ये बस्ती अपने आप में बहुत बड़ी कहानी समेटे हुए है। किस तरह से 2013 में जो सांप्रदायिक हिंसा प्लान की गई, जिस तरह से घर जलाए गए, लोग मारे गए और उसके बाद पूरी साजिश के तहत उन्हें वापस नहीं जाने दिया गया। इस गांव में 500 से अधिक मुसलमान हिंसा पीड़ित हैं, दंगा पीड़ित हैं और इस गांव ने उन्हें जगह दी। इस गांव की यह दरियादली है, या यूं कहिए कि बाकी गांव की यह संकीर्णता है कि जो लोग वहीं पनपे थे, वहीं पैदा हुए थे, उन्हें वापस वहां बसाने की कोशिश किसी भी सरकार ने नहीं की। और इस हिंसा का फ़ायदा जिन लोगों को मिला, जो लोग इस समय सरकार में बैठे हैं, हम जानते हैं कि Uttar Pradesh में योगी सरकार है, केंद्र में मोदी सरकार है, उसके पीछे जिस तरह से ज़मीन पे साजिश लड़ी गई, जिस तरह से हज़ारों की तादाद में मुसलमानों को बेघर किया गया, उसकी जिंदा मिसाल यह बस्ती कहती है।